Hello friends, welcome to Krishna Creation. आज मैं आपको ये क्रॉप टॉप बनाना बता रही हूँ। इसे मुझे मेरे कई फ्रेंड्स ने मुझे रिक्वेस्ट की थी, इसके लिए मैंने ये वीडियो तैयार किया हुआ है। इसमें हमने आके छोटा गला बनाया है और इसमें पीछे मैंने बैक नेक भी बनाया है। ये देखिए, पीछे आप कोई भी शेप ले सकते हैं, मैंने ये राउंड शेप लिया हुआ है। तो आइए हम शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो वीडियो के नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को टच करें और साथ ही बेल आइकन को भी टच करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।
सबसे पहले मैं आपको शीट पर इसकी ड्राफ्टिंग बता देती हूँ। मुझे फोर्टीन लेंथ मैं तैयार लूँगी, इसके लिए मैंने इसमें फिफ्टीन लेंथ लिया हुआ है। ज़्यादातर स्टैंडर्ड लेंथ यही रहती है क्रॉप टॉप या ब्लाउज की। इसके बाद हम इसमें शोल्डर का हाफ लेंगे, तो मैं इसमें सेवन लूँगी क्योंकि इसमें हम जो नेक है वो छोटा बनाएंगे, इसलिए हम इसमें सेवन शोल्डर लेंगे, फोर्टीन का हाफ। ये देखिए, और यहाँ से हम नेक विड्थ इसकी थ्री लेंगे क्योंकि ये छोटा गला है तो इसमें कंधे जो गिरने की जो प्रॉब्लम होती है वो नहीं होगी। और यहाँ पर मैं आर्म होल के लिए ले रही हूँ सेवन। ये देखिए, आर्म होल भी मैंने शोल्डर के बराबर ही लिए हुए हैं सेवन। यहाँ से हम एक लाइन ले लेंगे स्ट्रेट, जिससे हम इसमें चेस्ट का नाप लेंगे। तो मैं जो नाप बना रही हूँ वो थर्टी सिक्स है, इसलिए मैं उसका फोर्थ हिस्सा लूँगी नाइन। जो भी नाप हो आप उसका चौथा हिस्सा लें। इसमें दो इंच का मैं मार्जिन रखूँगी। इसके बाद हम इसे स्ट्रेट कर देंगे, सीधा हम नीचे लेंगे। ये देखिए, एक सीधी लाइन बना देंगे हम नीचे, क्योंकि यहाँ पीछे जब हम टक्स लगाएंगे तो ये तिरछा हो जाएगा नीचे से, जो शेप होती है ब्लाउज की, इसलिए हम इधर स्ट्रेट रखेंगे। अब हम इसमें नेक के लिए ड्रॉ करती हूँ मैं। मैंने इसमें नेक फोर इंच का लिया है क्योंकि हम छोटा बना रहे हैं, तो ये थ्री इंच इसकी विड्थ है और फोर इंच इसकी लेंथ है। यहाँ से हम इसे कर्व लगा देंगे तो ये राउंड हो जाएगा। ये फोर बाई थ्री का जो बॉक्स बनाया है उसमें आप राउंड शेप दे दें। अब हम इसमें आर्म होल के लिए शेप देंगे, क्योंकि ये फ्रंट का पार्ट है इसलिए मैंने इसमें अभी थोड़ा दिया है, बाद में हम इसमें ज़्यादा आगे की शेप भी लगाएंगे। आधा इंच शोल्डर डाउन कीजिए और इसके बाद मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। ध्यान रहे ये फ्रंट का पीस है क्योंकि हम जो क्रॉप टॉप बना रहे हैं वो बैक ओपन है। ये देखिए, ये मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अब इसी शीट को मैं अगली जो बची हुई शीट है वहाँ पर रख के ये सेम इसी नाप से आप ड्रॉ कर लीजिए, या आप मेज़र करना चाहें तो उस हिसाब से आप मेज़र करके भी उसी नाप को ड्रॉ कर लें। ये अब हम जो ले रहे हैं ये बैक का पीस ले रही हूँ मैं इसमें। ये देखिए, मैंने इसमें थ्री बाई थ्री का नेक बनाया है जो आगे से थोड़ा छोटा है, इसे भी हम कर्व दे देंगे।
और पीछे इसमें मैं नेक बना रही हूँ, तो उसके लिए मैं आपको बता देती हूँ। आप पीछे से इसे चार या पाँच इंच का छोड़ दें, आप जितना भी छोड़ना चाहें। कई लोग डीप नेक पहनते हैं, पीछे से बहुत कम रखते हैं, लेकिन मैंने फोर इंच का छोड़ा हुआ है। और ऊपर जो नेक बनाया है वहाँ से भी हम एक इंच का छोड़ देंगे। और उसके बाद जितना भी बचे उसका एक सेंटर पॉइंट लेके आपको राउंड ड्रॉ करना है। डायमंड शेप या कोई भी शेप लगा सकते हैं। मैंने इसमें ड्रॉप जो होती है उसका शेप लगाया है, पानी की बूंद जैसा मैंने इसमें शेप लगाया हुआ है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। आर्म होल जो आगे रखे थे वैसे ही रखे हैं मैंने पीछे। ये देखिए, ये बैक के पीस की कटिंग हो चुकी है। इस तरह से आगे और पीछे दोनों जो पीस होते हैं वो हमें मिल चुके हैं, क्योंकि सबसे मेन शीट की कटिंग होती है। अगर ये ठीक होगी तो हमारा पीस जो कपड़े का है वो बिल्कुल ठीक बनेगा। ये देखिए, फ्रंट में हम आर्म होल में शेप लगा रहे हैं, इसे भी मैं कटिंग कर लेती हूँ। अब ये कंप्लीट तैयार है फ्रंट और बैक के पीस। मेरा ये कहना रहेगा आपसे कि आप हमेशा पेपर पे या शीट पर कटिंग करें। ये देखिए, ये मैं स्लीव्स के लिए आपको कटिंग बता रही हूँ। मैं टेंथ इंच के स्लीव्स बना रही हूँ, इसलिए मैंने इसे इलेवेंथ इंच लिया हुआ है। और यहाँ पर जो स्लीव्स की विड्थ है वो नाइन इंच है। थर्टी सिक्स के नाप में नाइन इंच बिल्कुल ठीक आती है। यहाँ से हम इसे थ्री इंच पे एक निशान लगाएंगे और आपने उसमें दो इंच का मार्जिन छोड़ा है, इसलिए हम यहाँ पर दो इंच की एक लाइन स्ट्रेट लेंगे और यहाँ से हम इसे हल्का सा शेप देते हुए ऊपर तक मिला देंगे। ये एक नॉर्मल शेप है, आप इजीली लगा सकती हैं। मैं ऊपर से इसे स्ट्रेट कर लेती हूँ। इसकी विड्थ जो नाइन है इसे आप नाइन इंच की स्ट्रेट लाइन लगा लें और यहाँ से आपका जो भी स्लीव्स बॉटम हो आप उसका निशान लगा लें। ये देखिए, इस तरह आप इसे तिरछा मिला लें। ये देखिए, ये स्लीव्स ड्रॉ हो चुकी है, जो भी आपका स्लीव्स बॉटम है, और उसके बाद मार्जिन और ये पीछे राउंड शेप। यहाँ इसका सेंटर लेके आप आधा इंच एक ड्रॉट लगाएं और उसे इस तरह से मिला दें। तो ये जो लीफ की शेप आती है ये स्लीव्स के लिए परफेक्ट होती है। लीफ की आगे वाली शेप हम सिर्फ आगे देते हैं, पीछे हम शेप नहीं लगाएंगे। तो ये स्लीव्स की कटिंग हो चुकी है। ये देखिए, इसमें अब जो मेन फैब्रिक है ये मेरा, मैं इस पर आपको क्रॉप टॉप बनाना बताऊंगी। ये मेन फैब्रिक है और ये उसका लाइनिंग है प्लेन रेड। सबसे पहले हम लाइनिंग कट करेंगे। तो जो शीट हमने कट की थी, जो फ्रंट का हिस्सा है उसे आपको फोल्डेड साइड पर ही रखना है, ये ध्यान रखना है क्योंकि हम बैक ओपन बना रहे हैं।
ये देखिए, इस शीट को आप अच्छे से जमा लें और स्लीव्स की हम इसमें से लाइनिंग में से कट नहीं करेंगे, क्योंकि स्लीव्स जब काफ़ी बड़ी होती हैं, फोर इंच या फाइव इंच से ज़्यादा होती हैं, तो हम उसे लाइनिंग में नहीं लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से ये इजीली कट हो गया है। यहाँ पर मैंने हल्का हल्का मार्जिन रखा है, आप देख सकते हैं। ये सिलाई के लिए बिल्कुल हल्का हल्का मार्जिन लिया है। और ये जो लाइनिंग कट हो चुकी है, अब इसी पीस को मैं अपने मेन फैब्रिक पर रखकर मेन फैब्रिक की कटिंग करूंगी। ये देखिए, स्लीव्स को आप यहाँ इस तरह से रखेंगे और चूंकि कपड़ा हमेशा कम बचता है बिट में, तो हम वहाँ पर जोड़ लगाएंगे और इस एरिया में से हम स्लीव्स कट करेंगे। तो ये देखिए, मैं यहाँ पर इसे पिन से अटैच कर लेती हूँ और उसके बाद ये इजीली कट हो जाएगा। ये देखिए, जब हम पिन लगा लेते हैं तो बहुत सफाई से और बहुत आसानी से कटिंग होती है। अब ये जो कपड़ा बचा है इसमें इसे हम फोर फोल्ड करेंगे और यहाँ से हम स्लीव्स निकालेंगे। ये देखिए, स्लीव्स को आप इस तरह से रखिए और इसे कट कर लीजिए। आप चाहें तो इसमें थोड़ी बड़ी भी स्लीव्स ले सकते हैं, एल्बो तक। ये देखिए, ये स्लीव्स कट हो चुकी है। अब हम सिलाई मशीन पर चलते हैं इसे सिलने के लिए। सबसे पहले मैंने फ्रंट का पार्ट लिया है। ये देखिए, नीचे ये कपड़ा सीधा है, इसके ऊपर हम लाइनिंग का कपड़ा रखेंगे और इसे हम एक सिलाई लगा देंगे। आप सेंटर पॉइंट मिला लें जिससे कि कपड़ा आगे पीछे नहीं होगा। सिंपल स्ट्रेट सिलाई लगानी है नीचे, जिससे हमें नीचे इसमें पट्टी नहीं लगानी पड़ेगी। ये देखिए, इसे मैं खोलती हूँ और यहाँ से आप हाथ से इसे प्रेस कर लें और इसके ऊपर एक सिलाई और लगा लें, जिससे ये अच्छे से दबाव में आ जाएगा और इसमें फिनिशिंग भी काफ़ी अच्छी आएगी। ये नीचे तैयार हो चुका है। जो फ्रंट पीस है इसका ये बॉटम हमने रेडी कर लिया है। अब हम इसमें टक्स लगाएंगे। टक्स के लिए आप देखें, जो भी सेंटर पॉइंट होता है वहाँ से हम फोर इंच की दूरी पर एक निशान लगाएंगे। सेंटर में मैंने फोर रखा है, दोनों साइड हम एक निशान लगाएंगे और यहाँ पर हमें एक एक इंच की टक्स लेनी है। इसके लिए आप अपने हिसाब से निशान लगा लें। अब शोल्डर से आपको जो बस्ट पॉइंट होता है वहाँ तक अमूमन टेन होता है, तो टेन पे मैंने निशान लगाया है और यहाँ से हम इसे टक्स लगा देंगे। ये देखिए, ये आगे के पर्दे में जो प्लेट्स होती हैं वो काफ़ी मायने रखती हैं, उसका मेज़रमेंट बिल्कुल ठीक होना चाहिए। इस तरह से मैंने ये दोनों टक्स लगा दी हैं। ये देखिए, अब हम इसे चारों तरफ से अटैच कर लेंगे, जिससे हमें सिलने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। हालांकि ये कपड़ा मूव नहीं करेगा क्योंकि ये कॉटन है।
लेकिन ये लगाने से अच्छा रहता है, पक्का भी हो जाता है। अब हम इसका नेक बनाएंगे। नेक के लिए मैंने वन एंड हाफ इंच की एक पट्टी ली है। ये स्ट्रेट है, अगर आपके पास कपड़ा ज़्यादा हो तो आप और भी भी ले सकते हैं। ये स्ट्रेट पट्टी है तो मैं इसमें हल्की हल्की प्लेट्स लगाते हुए इसे राउंड में सिल लूँगी। और इसके दूसरी साइड बॉर्डर बना हुआ है, इसलिए मैंने इसे फोल्ड नहीं किया है, आप फोल्ड कर लें। ये देखिए, ये फ्रंट का पीस तैयार हो चुका है। अब हम बैक पीस लेंगे। बैक पीस में जो कपड़ा जिस तरह से ये देखिए मैंने सीधा रखा है, इसके ऊपर हम लाइनिंग का कपड़ा रखेंगे और एक साइड से हम इसे पूरा सिल लेंगे। जैसे हमने फ्रंट में नीचे का सिला था उसी तरह से हम इसे साइड का जो कटिंग वाला पोर्शन है इसे पूरा सिल लेंगे। इसी तरह दोनों पीस आप सिल लें। ये देखिए, ये सबसे इजी तरीका है। यहाँ आप छोटे छोटे कट लगाइए और उसके बाद हम इसे फोल्ड कर देंगे। ये आपको बहुत इजी पड़ेगा। ये देखिए, इसे अच्छे से फोल्ड कर दीजिए और आप किसी पेचकस या पैनी चीज़ से आप इसके कॉर्नर निकाल लें अच्छे से। ये देखिए, ये हमने फोल्ड कर दिया है। आप चाहें तो इसके ऊपर प्रेस कर लें या मैं इसमें सिलाई लगा देती हूँ एक ऊपर से। ये देखिए, ये कंप्लीट हो चुका है। इसी तरह से आप दोनों पीस तैयार कर लें। ऊपर से सिलाई लगाने के बाद ये बहुत अच्छे से फिनिशिंग आ जाएगी। अब इसमें हमको आई हुक की पट्टी लगानी है पीछे एक। तो ये देखिए, मैंने एक पट्टी ली है, उसे हम इस तरह से ऊपर से सिल लेंगे। ऊपर से सिलने के बाद आप इसे फोल्ड करिए। ये देखिए मैंने किस तरह से फोल्ड किया है। ये फोल्ड करिए, इसे डबल करने के बाद हम इसे पीछे लगा देंगे पर्दे पर। ये देखिए, इस तरह से आपको इस तरह रखना है इसमें। तो ये आई की पट्टी है, दूसरी उस पर हम हुक लगाएंगे और यहाँ से मैं इसे सिलाई लगा दूंगी। डबल सिलाई लगाएं इस पर। ये देखिए, ऊपर से हमने पहले ही सिल चुके थे, इसलिए ये इजीली एक आपकी आई की पट्टी बन चुकी है। यहाँ आई लग जाएगी और दूसरे पीस पे आप हुक लगा लेंगे। ये देखिए, पीछे के पर्दे में अब हम टक्स लगाएंगे। जो आपका शोल्डर है उसका सेंटर पॉइंट लीजिए शोल्डर का, और उसी लाइन में आपको नीचे एक आप कट का निशान लगा लीजिए या चौक से निशान लगाइए। और यहाँ फाइव इंच की हमको टक्स लगानी है। ये देखिए, ये दोनों पीस में ये टक्स लग चुकी है पीछे की।
ये देखिए, ये तकरीबन तैयार हैं। अब हम इसमें शोल्डर जॉइंट करेंगे। तो ये आप खास ध्यान से देखिए, शोल्डर जॉइंट करने के लिए जो आगे नेक में पट्टी लगाई थी हम इस तरह से रखेंगे और उस पट्टी को इसके ऊपर ओवरलैप करेंगे और हम शोल्डर जॉइंट करेंगे। ये तरीका मैं काफ़ी बार बता चुकी हूँ, आप मेरे दूसरे वीडियो में भी देख सकते हैं। इस तरह से जब हम शोल्डर जॉइंट करते हैं तो ये पट्टी इसे शोल्डर का जो जोड़ होता है उसे ढक देती है, उसे ओवरलैप हो जाता है, तो ये काफ़ी सही लगता है और पहनने में यहाँ पर जो शोल्डर पर जो जोड़ दिखाई देता है वो भी नहीं दिखाई देगा। आप इसी तरह से दोनों शोल्डर जॉइंट कीजिए। अब जो आगे की पट्टी है वो हम फोल्ड करेंगे, तो उसके लिए हम सिंपली छोटे छोटे कट लगाएंगे और इस पट्टी को अंदर पूरा फोल्ड कर देंगे। आप चाहें तो सिलाई लगाएं या आप सीधे तुरपाई भी कर सकते हैं। मैं एक बॉटम की बारीक सिलाई लगा रही हूँ, उसके बाद मैं इसे तुरपन करके अंदर फोल्ड कर दूंगी। ये देखिए, इस तरह से ये हमारे फ्रंट और बैक के पर्दे तैयार हो चुके हैं। ये देखिए, अब हम इसमें स्लीव्स लगाएंगे। तो हमने जो स्लीव्स कट की थी उसमें मैंने आगे के पर्दे में शेप लगा दी है। ये शेप लगाने के बाद स्लीव्स में आप पहले बॉटम बनाइए। बॉटम बनाने के लिए मैं इसमें एक पट्टी अलग से लगाऊंगी, उसके बाद हम स्लीव्स को जॉइंट करेंगे। ये देखिए, ये सिंपली जो ब्लाउज स्लीव्स का जो बॉटम है वहाँ पर मैं एक पट्टी लगा रही हूँ। इसे हम फोल्ड करेंगे पट्टी को तो यहाँ पर उतनी फिनिशिंग नहीं आएगी और हो सकता है आपको उसमें जो एम्ब्रॉयडरी की जो बूंदें बनी हुई हैं वो भी थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील कराती हैं। इसलिए हम इसमें एक सादा कपड़े की लाइनिंग के कपड़े की जो पट्टी लगा रहे हैं वो थोड़ी चौड़ी है, डेढ़ इंच की पट्टी लगेगी, उससे स्लीव्स की फिनिशिंग भी अच्छी आएगी। ये देखिए, सिंपली एक साइड फोल्ड करने के बाद आपको उसमें पट्टी अटैच करनी है और एक सिलाई ऊपर से लगानी है। ऊपर की जो सिलाई है वो मैंने पट्टी पर ली है क्योंकि वो अंदर चली जाएगी। और इस तरह आप यहाँ पर तुरपन कर दें। बारीक तुरपाई होने के बाद ये इस तरह से फिनिशिंग से आ जाएगा। अब हम इसको अपने ब्लाउज़ में अटैच करेंगे। ये देखिए, आप सेंटर पॉइंट मिलाएं। सेंटर पॉइंट मिलाने के बाद आप देखें ये बिल्कुल बराबर बैठेगी। हम यहाँ से लगाना शुरू करते हैं। स्लीव्स लगाते समय ध्यान रखना चाहिए, दोनों स्लीव्स अलग अलग हाथ की होती हैं तो हम देख लें, कभी कभी जल्दीबाजी में गलत भी हो जाता है। इसे डबल सिलाई ज़रूर लगाएं।
ये देखिए ये स्लीव्स लग गई है। ये ध्यान रखें कि शोल्डर का जो जोड़ है वो एक ही साइड होना चाहिए। और इसी तरह मैंने दोनों स्लीव्स लगा ली हैं। ये देखिए अब हम नीचे जो बैक पार्ट है वहाँ पर एक पट्टी लगाएंगे। ये भी सिंपली आप एक पट्टी लीजिए। आगे के पर्दे में हमने फोल्ड कर दिया था तो पट्टी की कोई ज़रूरत नहीं थी। यहाँ पर देखिए ये सिंपली एक पट्टी लगाई हुई है एक साइड फोल्ड करके, इसे भी हम अंदर फोल्ड कर देंगे और तुरपाई कर लेंगे। ये देखिए मैं ये तुरपाई कर चुकी हूँ। अब हम इसमें फिटिंग की सिलाई देंगे। ये लगभग तैयार हो चुका है। सबसे पहले आप इसे बिल्कुल सीधा रखिए। सीधा रखने के बाद हम इसमें फिटिंग की सिलाई के लिए सबसे पहले हम बारीक एक बूट की सिलाई लगाएंगे। इस सिलाई को लगाने के बाद अब आप इसे फोल्ड करिए। ये देखिए ये फोल्ड हो चुका है। अब इसमें आपकी जो भी फिटिंग है आप उसे निशान लगा लीजिए चौक से और उसके बाद आप इसमें सिलाई लगाइए। सबसे पहले हम इसे सीधा करके सिलाई लगाते हैं और उसके बाद पलटने के बाद फिटिंग की सिलाई लगाते हैं। तो ये अंदर से भी काफ़ी सही दिखता है, मतलब बिल्कुल लगता है कि हाँ किसी प्रोफेशनल ने बनाया है। और मैंने ये फिटिंग की सिलाई लगा दी है। अब देखिए मैं आपको सीधा करके बताती हूँ। ये ये आप इसे इस तरह से भी पहन सकते हैं। ये कंप्लीट तैयार है। ये देखिए मैं इसमें एक पाइपिंग लगा रही हूँ, जो इसमें जो बूंदी बनी हुई है धागे की, रेशमी धागे की, ये उससे बिल्कुल मैच कर रहा है कलर। तो हम इसे इस तरह से पूरे में लगा देंगे तो ये और ज़्यादा खूबसूरत लगेगा, क्योंकि क्रॉप टॉप ज़्यादा सुंदर बनाया जाता है क्योंकि उसमें दुपट्टा बिल्कुल साइड से लेते हैं, तो वो जितना सुंदर होगा उतना आपके स्कर्ट या लहंगे का उठाव आएगा। ये देखिए आप कॉर्नर पे थोड़ा सा विशेष ध्यान रखें। हालांकि ये जो बाजार की पाइपिंग होती है बहुत आसानी से कर्व हो जाती है और इसमें फिनिशिंग भी अच्छी आती है। यहाँ पर आपको एक हुक लगाना है। ये पाइपिंग लगने के बाद तैयार है। I hope आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगा, बहुत हेल्पफुल रहेगा। ये देखिए पीछे से भी ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल krishna Creation को। Thanks for watching this video.